नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करना चाहता हूं भाई एक ऐसी कॉमन चीज जो कि आप में से ऐसे बहुत सारे लोगों आपको फेस करने को मिल रही है, वो ये है कि भाई मैं खाता बहुत हूँ, मेरे शरीर में कुछ लग क्यों नहीं रहा है, भाई मैं खा खा करके परेशान हो गया, मैं भर भर करके परेशान हो गया, मेरी बॉडी पे रत्ती भर भी रिजल्ट नहीं आ रहा, मैं ऐसा क्या करूं मेरी बॉडी पर रिजल्ट आए। तो आज की इस वीडियो में इसी बारे में हम बात करने वाले हैं। आज मैं आपको कंप्लीटली बताऊंगा कि आप ऐसी क्या चीज करें जो भी आप खाते पीते हैं आपके बॉडी में लगेगा और आपको 100% रिजल्ट आएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम सबसे पहले कुछ चीजों पर बात करना चाहते हैं। देखिए जब भी आप वजन बढ़ाना चाहते हैं आप किन चीजों पर ध्यान देते हैं? आप ध्यान देते हैं खाने पर, दूसरा ध्यान जाता है आपका मास गेनर या वेट गेनर की तरफ, तीसरा ध्यान जाता है आपका वेट गेनर कैप्सूल या सिरप, सिरप की तरफ, और चौथा ध्यान जाता है कि भाई gym में जो ट्रेनर है अब तो वही हमारी सहायता करेगा, ठीक है। और ये सारी बातें कहीं ना कहीं सही है, सारी बातों का कहीं ना कहीं तोड़ है, सारी बातें कहीं ना कहीं काम करेंगी, लेकिन एक चीज यहाँ पे अभी भी मिसिंग है जो कि आप लोग नहीं कर पा रहे हैं, वो है क्या? आप लोग अपने शरीर को पहचान नहीं पा रहे हैं। शरीर को पहचानना इन द सेंस आपको क्या करना है, बस कुछ नहीं करना, आपको बस ज्यादा से ज्यादा 2 से 3 मिनट डेली का समय निकालना है और आपको ये चीज नोटिस करना है कि भाई आपके बॉडी में रिजल्ट क्यों नहीं आ रहा है, क्यों आपके बॉडी में चेंजेस आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं। जहां पे आपने इस चीज पर ध्यान दे दिया ना, यकीन मानिए दोस्तों आपकी पूरी की पूरी जो समझिए जो आपकी ट्रांसफॉर्मेशन की जर्नी है ना, पूरी की पूरी चेंज हो जाएगी। क्योंकि देखिए मैं बस आपको यही बताना चाहता हूं कि भाई अक्सर लोग क्या करते हैं, उनके पैसे वेस्ट होते रहते हैं। वो ये सोचते हैं कि भाई मैं खाता खा रहा हूँ फिर भी नहीं लग रहा, किसी को ट्रेनर को पैसे देते हैं, कोई उनको सप्लीमेंट देता है नकली, उनके लीवर खराब हो जाते हैं, किडनी खराब हो जाती है। और समस्या यहाँ बहुत ही छोटी सी है, खाया पिया जो नहीं लग रहा उसकी वजह कुछ और है। जो लोग इस चीज़ पे सोचते हैं ना कि भाई कुछ गेनर ऐसे मार देंगे या कोई ऐसे सिरप मार देंगे इसकी वजह से हम ठीक हो जाएंगे, नहीं, वजह यहाँ कुछ और है। वजह क्या है मैं आपको बताऊं, आप जो खाना पीना खाते हो शरीर में क्यों नहीं लगता, एज पर माय एक्सपीरियंस जो मैंने नोटिस करा और जो चीज़ लोगों पे अप्लाई करी और खासकर अपने ऊपर भी अप्लाई करा था, वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत छोटी सी चीज़ है, वो लोग उसको इग्नोर करते हैं। होता क्या है कि भाई आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो डेयरी प्रोडक्ट अवॉइड कर देते हैं। Dairy product in the sense जैसे दूध हो गया, छाछ हो गया, लस्सी हो गया, दही हो गया, और आपका कह सकते हैं कि मट्ठा हो गया, ये सारी चीज़ें लोग अवॉइड कर देते हैं। लेकिन आपको एक चीज़ बताऊं मैं, इनमें ऐसी चीज़ें मौजूद है, ऐसी सरप्राइजिंग चीज़, मतलब समझिए ऐसी चमत्कारी चीज़ें मौजूद है जो कि आपकी शरीर के पाचन शक्ति को मजबूत करने के लिए बहुत ज़्यादा कारगर है, बहुत ज़्यादा सहायता करती हैं। और आपने इन्हीं चीज़ों को छोड़ रखा है। कोई कहता है भाई मेरे को दूध हजम नहीं होता, दूध मेरे को पसंद नहीं है, तो आप दही खा लीजिए। कोई कहता है भाई दही से मेरे को स्मेल आती है। अब देखिए स्मेल का तो कोई इलाज नहीं है। स्मेल अगर आप ऐसे देखेंगे ना तो आपको कोई भी चीज़ आप फिर यूज़ नहीं कर पाएंगे अगर ऐसे करेंगे। कुछ आपको शरीर का फायदा भी देख के चलना होता है। अब अगर मैं आपको बताऊं तो दही और छाछ, आप लस्सी, आप चाहे मट्ठा, चाहे कुछ भी खाते हैं, इसके अंदर मौजूद होता है प्रोबायोटिक, जो कि आपकी कह सकते हैं कि आपकी इंटरनल जो कह सकते हैं कि जो कि पाचन शक्ति है उसको ठीक रखने में बहुत ज़्यादा सहायता करता है। क्यों? क्योंकि प्रोबायोटिक के अंदर गुड बैक्टीरिया होते हैं। जैसे आप कहिए कि भाई हमारे जितना जो भी हमारी दुनिया है इसमें अच्छी और बुरी चीज़ें दोनों मौजूद है ना, इसी तरह हमारी शरीर के अंदर भी गुड बैक्टीरिया और बैड बैक्टीरिया मौजूद है, जिनका संतुलन होना बहुत जरूरी है। अगर आपके शरीर में बैड बैक्टीरिया बढ़ जाएंगे तो आपके जितना भी खाया पिया जो खाते हैं उनको सबको वो वेस्ट में निकाल देगा, मतलब आपके शरीर में सोखने नहीं देगा। और जहां आपकी बॉडी में प्रोबायोटिक यानी गुड बैक्टीरिया और जहां बैड बैक्टीरिया दोनों मिलकर के काम करेंगे तो वहां पे आपकी बॉडी में जो digestion का काम है वो अच्छे से होगा। जो भी आप खाना पीना खाएंगे वो आपके शरीर में लगेगा। अब यहाँ पे क्या चीज आती है, यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है कि भाई आपकी शरीर में प्रोबायोटिक की कमी है, तो प्रोबायोटिक आप कैसे लेंगे? प्रोबायोटिक आप लेंगे, वो बहुत ही सरल तरीका है। आप लेंगे दूध, दही, छाछ, मट्ठा, लस्सी, ये सारी चीजें कभी भी आप अपने दिन में एक बार, चाहे दोपहर को चाहे शाम को, एक बार आप ऐड करके देखें ना, यकीन मानिए आपको अगले समझिए दूसरे तीसरे दिन से आपको बदलाव दिखने लगेगा, आपको महसूस होने लगेगा भाई जो आप खाना पीना खाते हैं इतना सारा वो आपके शरीर में लग रहा है, कहीं ना कहीं आपके पैसे बर्बाद जा रहे हैं। अगर आप लोग ऐसे बैठ करके कुछ भी खा रहे हैं ना और सोचते हैं कि भाई अभी रिजल्ट आएंगे अभी रिजल्ट आएंगे, तो बहुत ही छोटी सी चीज़ है जो लोग नहीं करते हैं। अब जो लोग इन चीज़ को समझ करके नहीं करते ना उनको कुछ नहीं है। अब कोई लोग दही में चीनी डाल देते हैं, नमक डाल लेते हैं, सेंधा नमक डाल लेंगे, कुछ डाल लेंगे। देखिए दही दही है, उसके अंदर बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज है जो कि आप चीनी डाल करके उसको खत्म कर दे रहे हैं। एक अपने बस कितने 15-20 सेकंड के स्वाद के लिए आप पूरी की पूरी जो चीज़ है उसको बर्बाद कर दे रहे हैं चीनी डाल करके। क्यों चीनी डाल रहे हैं? गुड़ डाल रहा है कोई, चीनी डाल रहा है। मैं तो पहले गुड़ भी डालता था, उसको भी बंद कर दिया, क्योंकि भाई एक्चुअल प्रॉपर्टी मेरे को उसकी पता है भाई वो कितना बेनिफिट वाली चीज़ है। मान लीजिए मैं तीस रुपये या चालीस रुपये जितने का भी दही का पैकेट लेकर के आ रहा हूँ वो मैं बर्बाद कर दे रहा हूँ उसके अंदर चीनी नमक डाल करके। तो हमें ऐसा नहीं करना। घर पे रायता बन रहा है खाएं, हल्का जीरा पड़वाएं, उसमें जीरा पड़वाएंगे तो आपकी पाचन शक्ति और मजबूत करने में मदद करेगा। तो इस वजह से आपका जो, जो भी आप खाना पीना खाते हैं आपके शरीर में लगेगा, आप मोटे होंगे, आपका वजन बढ़ेगा। जितना आप पाँच किलो, छः किलो, सात किलो जितना बढ़ाना चाहते हैं बेझिझक होकर के बढ़ा पाएंगे। आपको किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है। बस आप इतनी सी चीज पे ध्यान दें कि भाई आपको अपनी डाइट में डेयरी प्रोडक्ट ऐड करना है कम से कम दो बार। चाहे आप एक बार सुबह दही खा लें, चाहे आप एक बार दोपहर को दही खा लें, दो टाइम आपने कोशिश करना है खाएं। और कोशिश करें कि भाई एक ग्लास दूध भी आपका हो जाए, क्योंकि दूध में भी प्रोबायोटिक मौजूद है, कम मात्रा में लेकिन मौजूद होता है। चाहे आप पनीर खा लें चाहे कुछ खा लें, डेयरी प्रोडक्ट में बहुत ज़्यादा होता है। और कोई, कोई कहता है कि भाई मैं कटिंग कर रहा हूँ, फैट आ रहा है, ये आ रहा है, वो आ रहा है, तो आप दही खाएं, दही खाएं, दही में इतनी कोई समस्या नहीं है। अगर आपने एक कटोरी दही भी खा ली ना इतनी बड़ी वाली, तो भी कोई समस्या वाली बात नहीं है, उसमें भी आपको उतना ही बेनिफिट देखने को मिलेगा। जिन भी लोगों की ये समस्या होगी भाई खाना पीना नहीं लगता, आप में से जो भी लोग हैं, जितने भी लोग देख रहे हैं कि खाया पिया नहीं लगता भाई, खा खा के परेशान हो गए, गेनर खा के परेशान हो गए, प्रोटीन पी करके परेशान हो गए, तो उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया और अच्छा समाधान है। बस आप लोगों को यही करना है, कभी भी दोपहर शाम के समय अपनी दही ऐड कर लेना है। और वजन बढ़ाना सच बताऊं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वजन बढ़ाना बहुत आसान काम है, घटाना भी आसान काम है, बस आपको तरीके पता होने चाहिए। तरीके मैं आपको बता रहा हूँ, आप इन्हीं चीज़ों को अप्लाई करेंगे ना, हो जाएगा। और कुछ वजन बढ़ाने में ऐसा नहीं है कि भाई बहुत फैंसी डाइट खानी पड़ेगी, ये हो गया वो हो गया। अब अगर आप लोग प्रोफेशनल हैं तो उसकी बात अलग है, आपको थोड़ी प्रोफेशनल डाइट फॉलो करनी पड़ेगी। अगर आप लोग मेरी तरह हैं, किसी और की तरह भाई अपने आप को फिट रखना चाहते हैं, थोड़ा वजन बढ़ाना चाहते हैं, कभी मसल बढ़ाना चाहते हैं, कभी कुछ करना चाहते हैं, तो उसके लिए घर का खाना बहुत है। घर का खाना ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आपने प्रोटीन सप्लीमेंट खरीद लिया, घर के खाने में ही तीन चार रोटी, पाँच रोटी, छः रोटी खाएं, अपने हाइट एज वेट के अकॉर्डिंग कैलोरीज का काउंट करें कि भाई आपके शरीर में कितनी कैलोरी की रिक्वायरमेंट है। ये काउंट करके अगर आप खाएंगे तो आपकी बॉडी में रिजल्ट जरूर मिलेगा। बस इस अंधविश्वास से निकले कि भाई दबा करके ये खाए, दबा करके वो खाए, दबा करके खाएं तो कितना खाएं आपको पता भी तो होना चाहिए ना। वहीं दबा करके इतना खा रहा हूँ, गेनर खा रहा हूँ, गेनर के साथ कोई डाइट नहीं ले रहा लेकिन गेनर के रिजल्ट मेरे को आने चाहिए। ये सारे भ्रम अपने दिमाग से निकाल दीजिए। आप जितनी भी चीज़ें कर रहे हैं ना, सब चीज़ों के, सब चीज़ों को फॉलो करने का एक तरीका होता है। अब आपको इतनी बार मैंने बता दिया वीडियो में, बस आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि भाई गेनर को भी ले रहे हैं तो आपको गेनर को भी तरीके से फॉलो करने का, क्या तरीके फॉलो करने का कि भाई आपको साथ में हाई कैलोरी डाइट लेनी पड़ेगी। 300-400 कैलोरी आप केवल गेनर से ले रहे हैं, बाकी आपको जो भी दो हज़ार ढाई हज़ार कैलोरी अपनी अपने कैलोरीज रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो भी आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो आपको लेनी पड़ेगी। गेनर केवल 300-400 कैलोरी में ही मदद करेगा, ठीक है। और बाकी चीज़ों को आपने ध्यान रखना है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि भाई अगर आपके शरीर में नहीं लग रहा तो अपनी डाइट में आपको प्रोबायोटिक वाली चीज़ें बढ़ानी होगी। प्रोबायोटिक में मैंने आपको बता दिया भाई, जो भी दही, छाछ, मट्ठा, पनीर वगैरह जो भी चीज़ें, डेयरी प्रोडक्ट जितना है उसमें सब में आपको मिलेगा प्रोबायोटिक, जो कि आपके शरीर में गुड गुड बैक्टीरिया का संतुलन बना के रखने में काफ़ी ज़्यादा सहायता करेंगे, जिसकी वजह से आपकी पाचन शक्ति बढ़िया होगी। पाचन शक्ति बढ़िया होगी तो आप जो खाएंगे पिएंगे वो लगेगा, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको पता है कि भाई खाना जो हम खाते हैं वो खाना सॉलिड तो हमारे शरीर में लगता नहीं है, खाने के अंदर जो पोषक तत्व होते हैं वो हमारी शरीर सोखती है और वो हमारे शरीर में लगते हैं। जो आपके मसल्स वगैरह जो भी बनते हैं वो सारे के सारे इसी से बनते हैं जो आपके शरीर पोषक तत्व यानी जो जूस सोखती है खाने से वो लगता है आपके शरीर में, वेस्ट जो है वो आपका बाहर निकल जाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों मैं आपको अच्छे तरीके से समझा पाया, मैं जो, जो, जो आपको जानकारी देना चाहता था वो आपके पास तक पहुंच गई। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.